दोस्तों स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB LIVE। दोस्तों आज की bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज। बिहार में विधानसभा चुनाव से पहले कास्ट पॉलिटिक्स शुरू हो गई है। बिहार में जाति देखकर जनता की मदद करने का आरोप सीएम नीतीश कुमार सरकार पर लगा है। यह आरोप जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने लगाया है। गोपालगंज बेतिया में बाढ़ प्रभावित इलाकों में फंसे लोगों को देखने पहुंचे पप्पू यादव ने यह आरोप लगाया है कि गोपालगंज के दियारा इलाके बाढ़ से सबसे ज्यादा प्रभावित है और इन इलाकों में एक खास जाति के लोग सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं, लेकिन इन लोगों तक जो मदद पहुंचनी चाहिए थी वह मदद नहीं पहुंच पा रही है। लोग पानी में घिरे हैं, घर, खेती बाड़ी, पशु मवेशी सबका भारी नुकसान हुआ है। लोग मदद की आशा लगाए हुए हैं, लेकिन उन तक मदद नहीं पहुंच पा रही है। पप्पू यादव ने कहा कि नीतीश सरकार के लिए ये उनके वोटर नहीं माने जाते हैं, इसीलिए उन तक सरकारी मदद नहीं पहुंच पा रही है। लेकिन कोई भी सरकार अगर ऐसा करती है, ये लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं होगा। पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर रघुवंश प्रसाद सिंह ने कहा है कि एक दो दल छोड़कर सभी राजनीतिक दल चुनाव स्थगित करने की मांग कर रहे हैं। तब चुनाव आयोग चिट्ठी लिखकर दलों से 31 जुलाई तक सुझाव मांग रहा है कि चुनाव प्रचार का तरीका क्या होगा। चुनाव आयोग लोगों की जान को दांव पर लगाकर चुनाव कराने पर आमदा है। उन्होंने कहा है कि संक्रमण के संकट को देखते हुए बिहार विधानसभा के चुनाव को फिलहाल टाल देना चाहिए। अभी शासन प्रशासन, राजनीतिक दल और जनता संक्रमण से लड़ने में लगी है। चुनाव आयोग को चुनाव कराने का संवैधानिक दायित्व मिला है। आम लोगों की जान से खिलवाड़ करने की छूट किसी को भी नहीं मिला है। बूथ की संख्या बढ़ाने से संक्रमण का खतरा नहीं रहेगा, इसकी गारंटी कौन लेगा? चुनाव में लाखों की संख्या में अधिकारी, कर्मचारी और पुलिस कर्मियों की जान जोखिम में डालकर किसके हित में आयोग चुनाव कराने पर आमदा है। बिहार में संक्रमण का संकट बढ़ता ही जा रहा है, इससे लोगों की मुश्किलें और भी बढ़ रही है। इस संकट को दूर करने के लिए बिहार सरकार ने मुखिया को जिम्मेवारी सौंपी है ताकि ग्रामीण इलाकों में संक्रमण को फैलाने से रोका जा सके। मिली जानकारी के मुताबिक राज्य सरकार ने मुखिया को कहा है कि वे लाउड स्पीकर से गांव-गांव में लोगों को जागरूक करें तथा लोगों को संक्रमण से बचाने के उपाय बताएं। वहीं दूसरी ओर मुखिया को कहा गया है कि जिनके अंदर में संक्रमण के लक्षण दिख रहे हैं उन्हें तुरंत अस्पताल पहुंचाने की व्यवस्था करें। राज्य सरकार ने कहा है कि मुखिया लाउड स्पीकर से प्रचार तो करें ही, साथ में घर घर भी जाएं। वार्ड सदस्यों को भी इस कार्य में मदद लेंगे। अगर उनके पंचायत में किसी भी प्रकार के दिक्कत हो या फिर संक्रमण का फैलाव हो रहा हो तो वह तुरंत स्थानीय प्रशासन और पुलिस थाने से बात करें ताकि संक्रमण से बचा जा सके। नेपाल और उत्तरी बिहार के कई जिलों में लगातार हो रही बारिश से बड़ा खतरा बढ़ गया है। लगातार हो रही बारिश से उत्तरी बिहार के आठ जिले बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। इन जिलों में तीन लाख लोगों पर बाढ़ का संकट मंडराने लगा है। बिहार में बाढ़ प्रभावित जिलों की बात करें तो सीतामढ़ी, शिवहर, सुपौल, किशनगंज, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज और पूर्वी चंपारण शामिल है। इन आठ जिलों के सैंतीस प्रखंड के एक सौ तिरपन पंचायत फिलहाल पूरी तरीके से बाढ़ की चपेट में आ गए हैं।
इस साल बाढ़ से सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाले जिलों में दरभंगा सबसे ज्यादा प्रभावित रहा है। यहाँ के एक लाख अंठावन हजार लोग बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। बिहार सरकार द्वारा बाढ़ प्रभावित लोगों की मदद के लिए राहत शिविर भी चलाए जा रहे हैं, जहां लोगों के रहने और खाने की व्यवस्था है। बारिश के बीच उत्तर बिहार में नदियों के पानी में उतार चढ़ाव का खेल जारी है। बिहार में गंगा नदी का बक्सर से लेकर भागलपुर तक जलस्तर बढ़ता ही जा रहा है। फरक्का में गंगा नदी खतरे के निशान से बारह सेंटीमीटर ऊपर है। दोस्तों, आपको याद होगा 2014 में हरियाणा भाजपा का एक नेता जिसका नाम है ओम प्रकाश धनखड़, जी हां, उन्होंने बिहार की बेटियों को लेकर अपमानजनक टिप्पणी की थी। अब इस नेता को भाजपा ने सम्मान और इनाम देते हुए हरियाणा प्रदेश भाजपा का अध्यक्ष बना दिया है। इस भाजपा नेता द्वारा बिहार की बेटियों पर अपमानजनक टिप्पणी के खिलाफ बिहारी समुदाय बेहद आक्रोशित हुआ था। बिहार भाजपा के वरिष्ठ नेता और डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी को अपना यार बताते हुए ओम प्रकाश धनखड़ ने कहा है कि सुशील मोदी तो मेरा यार हैं, इसलिए वे उनसे बात करके बिहार के कुंवारों के लिए दुल्हन का इंतजाम करेंगे। ओम प्रकाश धनखड़ के इस बयान पर उस वक्त बिहारी समाज में उबाल आ गया था और जमकर विरोध प्रदर्शन हुआ था। अब इसी भाजपा नेता को हरियाणा भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया है। इससे पहले ओम प्रकाश धनखड़ भाजपा किसान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके हैं। दोस्तों, बिहार वासियों को अभी तेरह मार का सामना करना पड़ रहा है, यानी कि बिहार वासियों पर अभी तीन तरफ से मार पड़ रहा है। एक तरफ कोरोना महामारी कहर बनकर टूट रहा है, तो वहीं दूसरी ओर उत्तर बिहार में बाढ़ की विनाश लीला जारी है। जो कोरोना और बाढ़ से बचे हुए हैं उन पर आसमान से आफत बरस रही है, यानी कि वज्रपात ठनका की वजह से जान गंवानी पड़ रही है। दोस्तों, इस न्यूज में एक फिल्म का डायलॉग फिट बैठता है जो मेरे जहन में आया है, जिसमें कहा गया है कि किसी को प्यार की सच्चाई मार डालेगी, किसी को दर्द की गहराई मार डालेगी, बिछड़ के कोई भी मोहब्बत में जी नहीं सकता, जो बच गया उसे तन्हाई मार डालेगी। जी हाँ, इसी डायलॉग से रिलेटेड इस वक्त बिहार के हालात बने हुए हैं, जो इस प्रकार है कि किसी को कोरोना की महामारी मार डालेगी तो किसी को नेपाली बाढ़ मार डालेगी। बिहार में चाहे कोई भी हो बच नहीं सकता, जो इन दोनों से बच गया उसे आसमानी बिजली मार डालेगी। जी हाँ, आजकल बिहार के हालात कुछ इसी प्रकार की हो गई है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि बिहार में बढ़ते संक्रमण के हालात को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बातचीत की है। उन्होंने बिहार में संक्रमण और बाढ़ के हालात का जायजा लिया। वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए दोनों नेताओं के बीच लंबी बातचीत चली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्य के प्रति चिंता एवं लोगों के साथ एकजुटता रहने की अपील भी की है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जो गैस सिलेंडर आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी एक्सपायरी डेट भी होती है? नहीं जानते हैं तो हम आपको बताने जा रहे हैं इसे जानने का तरीका। जी हाँ, आपके घर में आने वाले सिलेंडर एक्सपायरी डेट भी हो सकते हैं जो खतरनाक हैं। जी हाँ, इसीलिए जरूरी है कि जब भी सिलेंडर आए तो आप उसकी एक्सपायरी डेट की जांच कर लें। तो आइए इसका एक्सपायरी डेट जानने का तरीका जानते हैं। इंडियन ऑयल, भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम तीनों ही कंपनियों के एलपीजी सिलेंडर में तीन पत्तियां लगी रहती है। इसमें दो पत्तियों पर सिलेंडर के वजन और तीसरी पत्ती में कुछ नंबर लिखे होते हैं। ये वास्तव में सिलेंडर के एक्सपायरी डेट होती है। तो आइए जानते हैं आप कैसे सिलेंडर की एक्सपायरी डेट चेक कर सकते हैं।
आपने देखा होगा कि सिलेंडर की पट्टी पर ए बाईस, बी चौबीस या सी तेईस और डी इक्कीस लिखा होता है। इन चारों अक्षरों को महीने में बांटा गया है। जी हाँ, ए का मतलब जनवरी से मार्च तक, बी का मतलब अप्रैल से जून तक, सी का मतलब जुलाई से सितंबर तक, डी का मतलब अक्टूबर से दिसंबर तक होता है। ए, बी, सी और डी अंकों के बाद लिखी संख्या एक्सपायरी वर्ड्स होती है, यानी कि अगर पट्टी पर डी बाईस लिखा होता है तो सिलेंडर दिसंबर 2022 को एक्सपायर हो जाएगा। हर एलपीजी गैस सिलेंडर को इस्तेमाल करने की एक समय सीमा होती है। इस अवधि के बाद सिलेंडर की टेस्टिंग करवानी होती है। यदि टेस्टिंग में सिलेंडर इस्तेमाल करने लायक नहीं निकलता है तो इसे मार्केट से हटा दिया जाता है। बिहार के बगहा में एक बड़ी खबर सामने आई है। यहाँ के रिहायशी इलाकों में मगरमच्छ मिलने से हड़कंप मच गया है। जी हां, जानकारी के मुताबिक बगहा के पिपरा गांव के एक तालाब से मगरमच्छ को पकड़ा गया है। कहा जा रहा है कि बाढ़ के पानी में तैरकर मगरमच्छ तालाब तक पहुंच गया था। इसके बाद गांव वालों ने रेस्क्यू करने के लिए वन विभाग को सूचना दी थी। सूचना के बाद मौके पर पहुंचे पर्यावरण प्रेमी गजेंद्र यादव ने ग्रामीणों के सहयोग से मगरमच्छ को सुरक्षित रेस्क्यू किया। मगरमच्छ को पकड़ने वाले पर्यावरण प्रेमी गजेंद्र यादव ने बताया कि लगातार मछलियों के शिकार की शिकायत मिल रही थी। इसके बाद ग्रामीणों के सहयोग से मगरमच्छ को सुरक्षित पकड़ लिया गया है। वन विभाग को सूचना दी गई है ताकि फिर उसे सुरक्षित स्थल तक छोड़ने की कार्रवाई की जा सके। देश में 12 प्राइवेट ट्रेनों का पहला बैच 2023 में परिचालन शुरू कर देगा, जिसके बाद अगले वित्त वर्ष में ऐसी 45 ट्रेनें शुरू होगी। रेलवे के एक अधिकारी के मुताबिक ऐसी सभी एक सौ इक्यावन प्राइवेट ट्रेनें अपने पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार 2027 तक पूरा हो जाएगी। रेलवे ने अपने नेटवर्क पर निजी कंपनियों की यात्री ट्रेनों के परिचालन की अनुमति देने की अपनी योजना को औपचारिक रूप से आगे बढ़ाने के लिए इस महीने की शुरुआत में देश भर के 109 जोड़ी रूटों पर एक सौ इक्यावन आधुनिक यात्री ट्रेनें चलाने के लिए प्रस्ताव भेजा है। प्राइवेट ट्रेनों के संबंध में रेलवे की योजना 2022-23 में ऐसी 12 ट्रेनें चलाने की है। दो दिन से हो रही मूसलाधार बारिश से बिहार की राजधानी पटना और मुजफ्फरपुर शहर कई मोहल्ले और सड़कें फिर से जलमग्न हो गई है। जी हां, इतना ही नहीं, लोगों के घरों के अंदर तक पानी भर गया है, जिससे उन्हें काफी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। दोनों शहरों के निचले इलाकों में बारिश के साथ नदी का पानी भी फैल रहा है। पटना सहित कई जिलों में अगले बारह घंटे भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, जिससे लोग सहमे हैं। आपको बता दें कि प्रदेश में सामान्य से छत्तीस फीसदी अधिक बारिश हो चुकी है, यानी कि बिहार में सामान्य से छत्तीस फीसदी अधिक बारिश हो चुकी है। इधर नदियों में उफान एक बार फिर से देखा जा रहा है। कोसी और अब धारा समूह की नदियों का जलस्तर बढ़ने लगा है। इन दिनों बिहार में नौकरी करने का एक अच्छा मौका है जो सभी के लिए है। हर कोई सरकारी नौकरी करने की इच्छा रखते हैं, लेकिन हर किसी को सरकारी नौकरी मिल नहीं पाता है। ऐसे में आपके लिए बेस्ट मौका है। जी हाँ, क्योंकि बिहार में ब्लॉक में कई सारे पदों के लिए नौकरी की बाहर निकली है, जिससे आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए। सरकारी नोटिफिकेशन के मुताबिक बिहार सरकार ने ब्लॉक अकाउंटेंट, ब्लॉक स्वास्थ्य प्रबंधन और ब्लॉक समुदाय मोबिलाइजर के पदों पर बम्पर वैकेंसी निकाली है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तारीख 26 जुलाई 2020 है। अधिक जानकारी के लिए विभाग की आधिकारिक वेबसाइट पर जरूर विजिट करें।
और नौकरी पाएं। राबड़ी देवी ने एक बार फिर से सीएम नीतीश कुमार पर हमला बोला है। राबड़ी देवी ने कहा है कि बिहार संक्रमण से तबाह होता जा रहा है, पूरे बिहार की स्थिति छोड़ दीजिए, सीएम नीतीश कुमार के गृह जिले नालंदा का भी सबसे बुरा हाल है। वह अपने जिले के लोगों का भी सही तरीके से इलाज नहीं कर पा रहे हैं। राबड़ी देवी ने नालंदा की एक महिला का वीडियो शेयर किया है। महिला के परिजनों का समय से संक्रमण का रिपोर्ट नहीं दिया गया है। जी हां, जिससे वे गुस्से में हैं। महिला कह रही है कि जब मरीज इस दुनिया से चली जाएगी तब रिपोर्ट आएगी क्या। इस वीडियो को शेयर करते हुए राबड़ी देवी ने कहा है कि सरकार खुद संक्रमित हो गई है। राबड़ी देवी ने कहा है कि देखिए और सुनिए, बिहार सरकार स्वयं संक्रमित हो चुकी है। ये नीतीश कुमार की गृह जिला नालंदा से हैं। मजाल है मुख्यमंत्री के मुंह का ताला खुल जाए, ये अब अनगिनत प्रदेशवासियों का काल का शिकार बनने पर ही कुछ बोलेंगे। मुख्यमंत्री जी, आप ऐसे कैसे लोगों को अपने हाल पर छोड़ सकते हैं। बिहार में जमीन की खरीद बिक्री जोरों से होती है। सही जानकारी नहीं होने के कारण लोग धोखेधड़ी का भी शिकार हो जाते हैं। इसी बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि बिहार में रहने वाले गरीब लोग अपने जमीन की रजिस्ट्री सौ रुपये में करा सकते हैं। जी हाँ, मिली जानकारी के मुताबिक राज्य में गरीब परिवारों को अब अपनी जमीन की रजिस्ट्री के लिए सिर्फ सौ रुपये खर्च करने होंगे। जी हाँ, सरकार की वास स्थल क्रय सहायता योजना के तहत सरकारी सहायता से खरीदी जाने वाली भूमि के लिए ये सुविधा मिलेगी। इसका लाभ बिहार के सभी जिलों के लोग उठा सकते हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री आवास योजना की अस्थायी प्रतीक्षा सूची में शामिल एस सी, एस टी और अति पिछड़ा वर्ग के वैसे परिवार जिनके पास मकान बनाने के लिए अपनी भूमि नहीं है, यानी कि अपनी जमीन नहीं है, उन्हें सरकार जमीन की खरीद के लिए प्रति लाभुक साठ हजार रुपये की सहायता देती है। अब वे लोग सौ रुपये में अपनी जमीन की रजिस्ट्री भी करा सकते हैं। बिहार में विधानसभा का चुनाव नजदीक आ गया है। संक्रमण के कारण विपक्षी राष्ट्रीय जनता दल और अन्य विपक्षी दलों की ओर से चुनाव टालने की मांग की जा रही है, लेकिन चुनाव आयोग चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक कि संक्रमण काल में चुनाव आयोग ऑनलाइन के द्वारा नामांकन कराने पर विचार कर रही है। ऐसी खबर आ रही है कि चुनाव आयोग बिहार के सभी दो सौ तैंतालीस विधानसभा क्षेत्रों में प्रत्याशियों के लिए ई नॉमिनेशन सेवा शुरू करने जा रही है। जी हाँ, यानी कि ऑनलाइन नॉमिनेशन सेवा शुरू करने जा रही है। आपको बता दें कि बिहार चुनाव आयोग 20 जुलाई को ऑनलाइन नामांकन को लेकर मॉक ट्रायल और प्रक्रिया का प्रशिक्षण किया। ऐसा माना जा रहा है कि उम्मीदवार इस बार अपना नामांकन ऑनलाइन के द्वारा करा सकते हैं। बहुत जल्द निर्वाचन आयोग द्वारा इसकी सूचना जारी कर सकता है। बिहार विधानसभा चुनाव को देखते हुए बिहार की सभी पार्टियों ने अपनी चुनावी तैयारियां प्रारंभ कर दी है, यानी कि शुरू कर दी है। इस बीच जेडीयू ने विधानसभा चुनाव के लिए वर्चुअल सम्मेलन में पोस्टर लॉन्च किया है, जिसके बाद विपक्षी दलों ने निशाना साधना शुरू कर दिया। आपको बता दें कि इसी क्रम में आरजेडी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा है कि विनाश पथ पर चल पड़ा बिहार, मैं बिहार के विनाश में खरा भागीदार हूं। हाँ, मैं जनता का गुनाहगार नीतीश कुमार हूं। आपको बता दें कि उन्होंने आगे कहा है कि बिहार में नीतीश कुमार है, इसलिए बिहार में हाहाकार है। इस तरीके से जदयू के पोस्टर पर आरजेडी नेता ने तंज कसा है।
आपको बता दें कि इसी क्रम में कांग्रेस के राजेश राठौर ने कहा है कि कैसा नीतीश कुमार, कैसा विकास, नरेंद्र मोदी की वजह से छोड़ने वाला नीतीश कुमार हूं, जनाधार को अपमानित करने वाला मैं नीतीश कुमार हूं। उन्होंने कहा कि जेडीयू को यह भी संदेश देना चाहिए। दोस्तों, बिहार में नौकरी करने की तलाश कर रहे लोगों के लिए बहुत जल्द नौकरियों का पिटारा खुलने वाला है। जी हां, मिली जानकारी के मुताबिक बिहार सरकार राज्य में खाली पड़े सभी पदों पर भर्ती कराने की प्लानिंग कर रही है। इसको लेकर सभी विभागों के साथ साथ बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी, बिहार कर्मचारी चयन आयोग एवं बिहार तकनीकी कर्मचारी चयन आयोग को सूचना भेज दी गई है। खबर के मुताबिक बिहार विधानसभा चुनाव से पहले सरकार सभी रिक्त यानी खाली पड़े पदों पर भर्तियां कराना चाहती है। डॉक्टर्स और इंजीनियर्स जैसे विभिन्न श्रेणी के लिए एक ऐसे भी पद शामिल हैं जिन्हें सीधे अंकों के आधार पर भरे जाना है। सरकार ने ऐसे पदों को प्राथमिकता के आधार पर भरने का निर्णय लिया है। बहुत जल्द इन पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन भी जारी किया जा सकता है। आपको बता दूं कि बिहार में नौ हजार पाँच सौ इकहत्तर एक ग्रेड नर्सों की नियुक्ति होनी है। साथ ही साथ पथ निर्माण विभाग में सहायक अभियंता के चार सौ और अवर अभियंता के छह सौ पदों पर शीघ्र यानी कि जल्द ही नियुक्ति होने वाली है। नौकरी की तलाश कर रहे युवा इन भर्ती पर नजर बनाए रखें, क्योंकि इसको लेकर बहुत जल्द नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और जब भी इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा आपको KDB live के माध्यम से बता दिया जाएगा। मौसम विभाग ने कहा कि अगले 48 घंटों तक उत्तर बिहार और नेपाल से सटे 11 जिलों में भारी बारिश के साथ वज्रपात की स्थिति बनी रहेगी। नेपाल के तराई क्षेत्र और उत्तर पूर्वी बिहार के सीतामढ़ी, दरभंगा, समस्तीपुर, मधुबनी, सुपौल, अररिया, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया, किशनगंज और कटिहार में मूसलाधार बारिश के साथ साथ वज्रपात के आसार बने हुए हैं। इधर पिछले 24 घंटे में उत्तर बिहार सहित कई जगहों पर भारी बारिश दर्ज की गई है। सबसे अधिक बारिश पश्चिमी चंपारण के गौनाहा में हुई है, जहां 120 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। उदय किशनगंज और बगा में 90 मिलीमीटर, त्रिवेणीगंज में 80 मिलीमीटर, गोपालगंज में 60 मिलीमीटर, बहादुरगंज, पूर्णिया और ढेंगरा घाट में 50 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। झारखंड में बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए राज्य की सभी सीमाओं को सील कर दिया गया है। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि हर आने जाने वाले लोगों के नाम और पता के साथ फोन नंबर भी चेक नाका पर लिया जा रहा है। बिहार, बंगाल, ओडिशा और छत्तीसगढ़ सीमा पर बैरिकेडिंग कर दी गई है। पुलिस मुख्यालय के आदेश के बाद सीमाओं पर मजिस्ट्रेट के साथ पुलिस बलों की तैनाती की गई है। जदयू के राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की पोल खोल बयां की है। जी हां, बिहार प्रदेश जदयू के मुख्य प्रवक्ता संजय सिंह ने दावा किया है कि बिहार के खजाने पर किसकी गिद्ध की निगाहें थी, ये जग जाहिर है। तब बिहार और झारखंड एक हुआ करता था। जिस तरीके से चारा घोटाला किया गया और बिहार के खजाने से कैसा अवैध निकासी की गई, कोर्ट ने इसकी सजा भी सुना दी। उन्होंने कहा कि लालू जी होटलवाड़ जेल में सजा काट रहे हैं, इसके बावजूद भी इसके लिए प्रमाण देना होगा क्या? सब जानते हैं कौन गिद्ध और चील की भूमिका में रहा है। जदयू प्रवक्ता ने आरोप लगाया है कि लालू प्रसाद के साथ जितने लोग थे उन पर किसी का अलकतरा पर निगाह टिका हुआ था तो किसी के जमीन पर।
लॉकडाउन और संक्रमण को देखते हुए परिवहन विभाग ने इंश्योरेंस, प्रदूषण और ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होने पर चालान नहीं काटने का ऐलान किया है। इसके बाद भी राजधानी पटना के कई चौक चौराहों पर गाड़ियों को रोककर चालान काटा जा रहा है। बाईपास बस स्टैंड करबिगिया पुल के नीचे आर ब्लॉक, करगिल चौक, डाक बंगला चौराहा और हड़ताली मोड़ के पास गाड़ियां रोककर जबरन वसूली की जा रही है। पुलिस या जुल्म के खिलाफ ऑटो चालक संघ 22 जुलाई को विरोध प्रदर्शन करेंगे। ऑटो चालकों को सरकार द्वारा किसी प्रकार की सहायता नहीं दी गई है। उल्टे जगह जगह पर ऑटो चालकों को निशाना बनाया जा रहा है और उनसे जबरन वसूली की जा रही है। तमाम कागजात रहने के बावजूद ऑटो को थाने में लगाया जा रहा है। उनसे दो से पाँच हजार रुपये तक का फाइन लिया जा रहा है। जब यूनियन के लोगों ने पूछा कि कागजात रहने के बावजूद ऑटो को क्यों जब्त किया जा रहा है, तो उनके साथ भी बदसलूकी की गई। दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहीं तक। कैसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।